अब दोस्तों आज हमारे पास यह MacBook का laptop आया हुआ है Apple MacBook का laptop है जिसका model होता है मैं आपको दिखा देता हूँ उसमें model कहां पर होता है इसका back side में model लिखा होता है यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर back side में model लिखा होता है तो इसका जो model है वो है model number A1398 इसका model है A1398 इसका problem यह है कि यह laptop हमारा on नहीं हो रहा तो अभी हम इसका on करके देखते हैं कि यह on होता या नहीं होता यह हमारे पास कोईर से laptop आया है गाजी बूरत है तो अभी हम इसको on करके देखते हैं नर्मल यह मैंने इसको बटन प्रेस करके अन करके देखा नहीं हुआ तो मैं इसे परे चार्जर लगा के देखता हूँ कि चार्जर लगा के अन होता है या फिर नहीं होता है इसका चार्जर कनेक्ट कर दिया है चार्जर कनेक्ट करके मैं देखता हूँ तो इसका जो चार्जर का लाइट है वो जलना चाहिए यहाँ पे जो हमारा चार्जर का लाइट होता है कनेक्ट करने के बाद वो जलना चाहिए बट हमारा वो लाइट भी नहीं जल रहा है तो इस कंडिशन में हमारा मदर बोर्ड का ही प्रॉब्लम होता है किस्टमर ने बोलाए कि वो मदर बोर्ड अपने यहां पर कहीं पर दिखा चुके हैं वहां पर रिपेर नहीं हो पाया है हमारे पास मधरबोर्ट चेंज होने के लिए आया है तो अब हम इसको खोलेंगे और का मधरबोर्ट चेंज करेंगे तो मैंने इसका अदरआ Murphy buatLatunci ले रख़्ा है यह हमारा न्यू वहुत जो हमें इसमने लगाएंगे, यह हमारा मदर बोड है, यह हमारा न्यू मदर बोड है, जो हम इसमें लगाएंगे, तो चलिए इसको खोलते हैं, और देखते हैं, कि मदर बोड को हम मैकबुक में कैसे रिप्लेस करते हैं, आप जैसा कि देख सकते हैं, कि इसमें जो स्क्रू लगें, यह कोई मेक बुक वाले स्क्रू नहीं है, सारे हमारे नॉर्मल लाक्टप वाले स्क्रू है, तो इनको नॉर्मली से उपन, नॉर्मली स्कू ट्राइबर से उपन हो जाएगा है यहां जो दो बेस होता है यह बेस रहां से निकल जाता है इस तरह से इमारा बेस अलग हो गया है सबसे पहला काम हमारा जो होता है सबसे पहला हमारा काम इसमें होगा कि इसमें जो बैटरी कनेक्टेड होता है हमें बैटरी को मदर बोड से रिमूब करना है तो यह इसका बैटरी का कनेक्शन हमें इसको रिमूब कर देते हैं तो हमारा यह बैटरी का जो कनेक्शन है मदर बो करेंगे तो हमें पूरा सारा कनेक्सन अटा दिया इसका तब मधरबोड को मैं आराम से यह से निकाल दूँगा ता अगर किस अड़ा है तो बिल्कुल आराम से आरा जाता है मारा मधर बोर्ड यह मधर बहरा आ गया है यह हमारा पुराना वाला जो उसमें लगाएंगे तो भी करते हैं तब मैं यह मदर बोर्ड ने इसमें हीट सिंग फिट कर लिया नुवाले मदर बोर्ड में अब मैं इसको इस लैक्टॉप के अंदर बेस में फिक्स करूँगा इसकी कैबनेट में कि यहां पर जान देने वाले चीज होती है कि हमारा कोई भी वायर कहीं से दबना रहा जाया है हमें अंदर नहीं दमें वो दिखाए नहीं पड़ेगा और दिखाए नहीं पड़ेगा तो हमारा वो कनेक्शन नहीं होगा तो हमें जो इसका वायर होता है सारे जहां चे बाहर निकालने पड़ेंगे उसके बाद यह में इसको फिक्स करना होगा अगर हमारा कोई वायर अंदर रह गया तो वह में दिखाए नहीं पड़ेगा और उसका कनेक्शन हम नहीं कर पाएंगे तो भी हमारा अच्छे से बेड़ गया है अब मैं इसका सारा कनेक्शन कनेक्ट करेंगे जो भी इसमें जितने भी वायर है यह सारे इसमें कनेक्ट करेंगे और फिर आपको आगे दिखाते हैं